Hello everyone, सो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से adda247 आपके यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे 12 अक्टूबर की मोस्ट इंपॉर्टेंट news. स्टार्ट करते हैं आज के मोटिवेशनल कोट के साथ, then फिर बढ़ेंगे एमसीक्यूज की तरफ, then फिर बढ़ेंगे आज की इंपॉर्टेंट news की तरफ। ओके, आज का कोट बड़ा शानदार है यार दोस्त। हर दिन का कोट में मैं कुछ ना कुछ आपको मैसेज देना चाहता हूँ। यहाँ आज के कोट में भी एक मैसेज रहेगा, find a way not an excuse. देखो, इस बात को समझना पड़ेगा, अभी आप लोगों की उम्र बहुत छोटी है, ठीक है, तो अनुभव आपको सिखाता है। जैसे जैसे आपकी उम्र बीतेगी तब आपको चीजें समझ में आएंगी, लेकिन हर एक उम्र पे आपका डिटर्मिनेशन आपको बड़ा बनाता है मेरे भाई। मेरी बात को समझना, आपका अनुभव आपको सिखाएगा, बट आपका जो डिटर्मिनेशन होगा वो आपको बड़ा बनाएगा कि आप कितना मेरे दोस्त अपने काम के लिए जो भी आप चाहते हैं करना या जो आप कर रहे हैं उसके लिए मेरे दोस्त आप कितना सीरियस हैं, कितना आप मेरे दोस्त लगन के साथ उस काम को कर रहे हैं। करना और मेरे दोस्त लगन के साथ करने में फर्क है, मेरी बात को समझना मेरे दोस्त, ठीक है। तो चीजें आप जैसे कुछ खाना पसंद करते होंगे तो आप कहीं स्पेसिफिक जगह जाते होंगे, तो बनाने वाले उस चीज को और भी बहुत है, लेकिन आप उस व्यक्ति के पास क्यों जा रहे हैं? क्योंकि वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा उसमें ऐसा करके दे रहा है जो आपको पसंद आ रहा है। ऐसे मेरे दोस्त अगर अपनी, अपनी लाइफ में अगर हम लोग सोचें तो हमें भी कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा जो सबको पसंद आए, क्योंकि मेरे दोस्त आपको मेरे को कहीं ना कहीं आजीविका के लिए जीवन में कुछ तो करना है, तो उसके लिए कहीं ना कहीं जरूरी आपका दूसरों से अलग होना। उसके उस दौरान ना, दूसरों से अलग होने के दौरान ये एक ऐसा शब्द है जो आपको दूसरों से अलग करता है। There are lot of people, okay, जिनसे आप डिस्कस करेंगे, बात करेंगे, कहेंगे यार देखो ये वाली प्रॉब्लम चल रही है या क्या चल रहा है, तो वो हमेशा बोलेंगे किसी ना किसी चीज के ना होने का कारण यार ये हुआ है, ये है, ये है। हर, हर, हर चीज को देखो तोड़ना तो बहुत आसान है, अभी मैं गिलास फेंक दूं टूट जाएगा, आसान है, बट उसे जोड़ना मुश्किल है ना मेरे भाई, चीजों को जोड़ना मुश्किल है। उसी तरीके से किसी काम को करना मेरे दोस्त टफ है, उसको ना करना बड़ा आसान है। ये तो सिंपल है यार, एक्सक्यूज दे दिया, नहीं यार इससे रिजल्ट नहीं आएगा, आपने देखा भी नहीं, आप उस रास्ते पे चले भी नहीं और आपने बोल दिया वो रास्ता खराब है। ये मैक्सिमम टाइम होता है लोगों से, मैक्सिमम आप हो, मैं हूं, कोई भी हो, हमने कहीं ना कहीं अपने फेज में ये फील किया है कि हम हमेशा इस चीज को बहुत ज्यादा, अ, बहुत ज्यादा मेरे दोस्त देखने को, मतलब हमारी लाइफ में देखने को मिलता है कि जब भी कोई नई चीज आती है तो पहले एक्सक्यूज साथ लेके आती है, और वो एक्सक्यूज हर एक व्यक्ति का अलग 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 होता है। मेरी बात समझना, एक भी नहीं होगा, सबका अलग अलग होगा। Find a way not an excuse, okay. Situation आएंगी टफ, बहुत बुरा वक्त आएगा, आप शून्य पे होंगे मेरे भाई, शिखर से शून्य पे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, तरीका ढूंढिए।
हौले हौले चलिए, आराम से चलिए, एकदम बहुत तेज चलने की जरूरत नहीं है, बट हाँ, शालीनता से सोचिए, ठहराव के साथ सोचिए, कहीं ना कहीं तो कुछ चूक हो रही होगी, वो चूक क्या है, ठीक है, कहीं ना कहीं चीजें तो खराब हो रही होंगी, खराब चीज क्या है उस पर काम करिए। बट हाँ, कोशिश ये करिए कि जब समस्या आए तो उसका सॉल्यूशन ढूंढा जाए, बजाय उसके कि एक्सक्यूज मेरे दोस्त बताया जाए। एक्सक्यूज 100 में से 99 लोग दे रहे हैं, आप इकलौते हो सकते हो जो समाधान दोगे। तो आप क्या बनना चाहते हो मेरे दोस्त, ये आपका कॉल है। बात समझ में आ रही है, क्लियर हो रही है? तो एक बार मेरे दोस्त पहले तो राधे राधे लिख दो सेशन में फटाफट से, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक बार राधे राधे फटाफट से लिख दो मेरे दोस्त, ठीक है, राधे राधे, जय श्री राधे। ओके, देखो आज के सेशन में मैं थोड़ा सा अलग लेके चलूँगा जैसे कल के सेशन में मैंने लेके चला था, क्योंकि मुझे आप लोगों के लिए एक चीज है, कल मैंने, अ, नोवेल का सेशन लिया था, उसमें मैंने एमसीक्यूज जो थे वो डिस्कस किए थे। आज मैं आप लोगों के साथ एशियन गेम्स के ऊपर जो 25 एमसीक्यूज मैंने प्लान किए थे, ओके, वो डिस्कस करूँगा। आप में से काफी ऐसे होंगे जिन्होंने इन एमसीक्यूज को कल कर भी रखा होगा, बट कोई दिक्कत नहीं है, उन सभी के लिए रिवीजन हो जाएगा जिन्होंने मेरे दोस्त पहले से कर रखा होगा। ओके, 1 मिनट, मैं उस वाली पीपीटी को लगा ले रहा हूं, बट मुझे सिर्फ ये अवेयरनेस के लिए इन दो सेशंस को मैं प्लान किया, उसका रीजन है, ठीक है। काफी ऐसे बच्चे होते हैं जो कि उन सेशंस में नहीं जुड़ रहे, उनके व्यूज भी कम है, उसका रीजन यही है कि आप लोगों को लगता है नहीं यार पीडीएफ से कर लेंगे, बट पॉसिबल नहीं होता मैक्सिमम टाइम। ओके, हो सकता है बहुत बार पॉसिबल हो। ये 25 सवाल, फिर उसके बाद बढ़ते हैं आज की न्यूज की तरफ। इंडिया के सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, ओके, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था मेंस बैडमिंटन डबल्स में by defeating which countries, Solgyu Choi and Wong Won Ho Kim. Okay, तो ये आप याद रखें, Choi Kim, Choi Kim, Choi Kim, Choi Kim. Okay, तो याद रखना बेटा, चोई और किम, ओके, इन दोनों को हराकर सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी हैं, इन्होंने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता था। फाइन, अब ये चोई किम किस देश से हैं? Choi Kim, Choi Kim is from, they are from South Korea. Next, Satwik Sairaj Rankireddy और चिराग शेट्टी का ने देश का फर्स्ट एवर जीता था, गोल्ड मेडल जीता था मेंस डबल में। Okay, first first ever gold था मेंस डबल फाइनल में। दीपक पूनिया ने इकलौता सिल्वर मेडल जीता था भारत के लिए एशियन गेम्स 2023 में। ओके, 86 केजी फ्री स्टाइल रेसलिंग कैटेगरी में। सवाल बहुत सिंपल सा है, ये हार गए थे हसन यजदानी से। अब ये हसन यजदानी किस देश से है? हसन यजदानी किस देश से है मेरे भाई? ये है आपके ईरान से। ओके, ईरान से। क्लियर। नेक्स्ट, इंडिया ने टोटल मिलाकर रेसलिंग में अगर हम लोग देखें तो मेडल जो जीते थे उसमें 5 और मेडल थे वो ब्रॉन्ज मेडल रहे थे। ये इकलौता जो मेरे दोस्त सिल्वर मेडल जीता था, मतलब कुल 6 मेडल जीते थे, उसमें से 5 जो रहे थे मेरे भाई वो ब्रॉन्ज मेडल रहे थे। नीरज चोपड़ा है, इन्होंने अपना जैवलिन थ्रो टाइटल उसको डिफेंड किया था। सवाल यही उठता है कि एशियन गेम्स 2023 में, तेईस में उनका बेस्ट थ्रो क्या था? बेस्ट थ्रो मेरे भाई, बेस्ट थ्रो यहाँ यहाँ पर रहा था 88.88 मीटर। ओके, 88.88 मीटर।
नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था 88.88 मीटर के साथ। उनके साथ में उनके उसी में, उसी गेम में किशोर कुमार जीना ने सिल्वर मेडल जीता था 87.54 मीटर के साथ, 87.54 मीटर। ओके, पारुल चौधरी, इन्होंने एशियन गेम्स 2023 में गोल्ड मेडल जीता था। ओके, गोल्ड मेडल 5000 मीटर की रेस में। She is from which state? ये किस स्टेट से है? ये किस स्टेट से मेरे भाई? पारुल चौधरी, इन्होंने 5000 मीटर रेस में एशियन गेम्स 2023 में गोल्ड मेडल जीता, gold medal. He is, she is from which state? ये आंसर बनेगा मेरे भाई उत्तर प्रदेश। ओके, उत्तर प्रदेश, क्लियर है। आगे गोल्फर अदिति अशोक है, इन्होंने इतिहास रच दिया है after she became first Indian women to win golf medal at Asian Games 2023। Asian Games 2023 में देश के लिए पहला गोल्फ मेडल रहा था महिलाओं की तरफ से। ओके, फर्स्ट इंडियन वीमेन है जिन्होंने गोल्फ मेडल जीता था। ये किस स्टेट से? She is from which state? Okay, ये मेरे दोस्त कर्नाटक से। ओके, तो अ-, अशोक से पहले भारत ने और भी मेडल जीते हैं, लेकिन उसमें वो 6 मेडल सारे के सारे मेल गोल्फर की तरफ से रहे थे। ये अशोक का पहला मेडल है और फीमेल के तौर पे मेरे दोस्त ये देश के लिए भी पहला मेडल है। ओके, अनु रानी है, ये first Indian women javelin thrower है जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था एशियन गेम्स 2023 में 69.92 मीटर के थ्रो के साथ। 69.92 मीटर के थ्रो। काफी लोगों को कंफ्यूजन है, वो कहते हैं 62 मीटर के थ्रो के साथ जीता, कुछ न्यूज़पेपर में लिखा भी हुआ है। जब उन्होंने 62 मीटर का भाला फेंका था मेरे दोस्त, इस रेंज पे भाला फेंका था, इस डिस्टेंस पे, वो गोल्ड मेडल जीत गई थी। बट जितने अटेम्प्ट मिलते हैं उसमें हाईएस्ट अटेम्प्ट रहा था 69.92 मीटर, इसलिए मैंने इसको मेंशन किया यहाँ पर। She is from which state? Uttar Pradesh. Okay, Palak Gulia has won gold medal in women's 10 metre air pistol final at Hangzhou Asian Games. She is from which state? ये किस स्टेट से मेरे भाई? पलक गुलिया है, इन्होंने वीमेन 10 मीटर में भारत के लिए मेडल जीता था। ये किस स्टेट से? बहुत बढ़िया, ये आंसर बनेगा मेरे दोस्त हरियाणा। हरियाणा। नेक्स्ट, ये हटाइए। Who won tennis gold, okay, in mixed double by defeating Chinese Taipei pair Sung Ho Huang and N Suo Liang. तो हुआंग और लियांग, ये नाम याद रखना, इन दोनों को हराकर टेनिस में भारत के लिए गोल्ड मेडल किसने जीता था? मिक्स डबल में, मिक्स डबल में मेरे भाई।
तो ये आंसर है यहाँ पर रोहन बोपन्ना एंड ऋतुराज भोसले। ओके, रोहन बोपन्ना, ऋतुराज भोसले। ये बोपन्ना का दूसरा मेडल रहा था, इससे पहले इन्होंने 2018 में भी भारत के लिए मेडल जीता था। ओके, सेकंड मेडल रहा था और ये इंडिया का तीसरा गोल्ड मेडल रहा था मिक्स डबल्स में। इससे पहले लिएंडर पेस और सानिया मिर्जा की जोड़ी ने भी 2006 में जीता था और 2014 में सानिया और माइनेनी की जोड़ी ने मेडल जीता था। अब ये तीसरा मेडल रहा है जो कि जीता है रोहन बोपन्ना और ऋतुराज भोसले की टीम ने, ठीक है, मिक्स डबल्स में। नेक्स्ट, अविनाश साबले हैं, इन्होंने इतिहास रच दिया है एशियन गेम्स में by becoming first Indian athlete to win gold medal in men's 3000 metre steeplechase. ध्यान से सुनिएगा, ती मेंस 3000 मीटर स्टेपल चेज में गोल्ड मेडल जीता है, फर्स्ट इंडियन एथलीट है जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, अविनाश साबले हैं, इन्होंने इतिहास रचा है। He is from which state, ये किस स्टेट से है, ये किस स्टेट से दोस्त? महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। नेक्स्ट, तेजिंदर सिंह तूर, इन्होंने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है शॉर्ट पुट में, शॉर्ट पुट मतलब तो गोला फेंक में, 20.36 मीटर के थ्रो के साथ। ओके, 20.36 मीटर थ्रो। इसी के साथ ही become the dash Indian shot putter ever to successfully defend his Asian Games title. मतलब इससे पहले भी जीते थे, इस साल भी जीते हैं, तो इन्होंने पिछला टाइटल अपना डिफेंड किया। तो ये किस नंबर के खिलाड़ी हैं जिन्होंने अपना टाइटल डिफेंड किया है? तेजिंदर सिंह तूर। ओके, तो ये फोर्थ है। इससे पहले जो और है उसमें प्रदुमन सिंह है, इन्होंने 1954 में जीता था, फिर डिफेंड किया था 58 में। जोगिंदर सिंह ने 1966 में जीता था, 70 में डिफेंड किया था। बहादुर सिंह चौहान ने इन्होंने 78 में जीता था, फिर 82 में डिफेंड किया था। ओके, चौथे हैं सिफ्त कौर सामरा, इन्होंने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है women 50 metre rifle 3 position individual event में एशियन गेम्स 2023 में। She is from which state, ये किस स्टेट से मेरे भाई? आंसर करिएगा, ये किस स्टेट से? ये बेटा पंजाब से। ओके, सिफ्त कौर सामरा, सामरा ने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ जीता था, इनका स्कोर जरूर याद रख लेना 469.6। ओके, 469.6। मतलब एग्जामिनर दो तरीके से खेल सकता है यहाँ पर, जैसे अगर वन लाइनर क्वेश्चंस वो देगा तो आप लोग मेरे दोस्त उड़ा दोगे, इसमें कोई दोहराए नहीं है। बट उसने ना ये बोला कि निम्न में से एशियन गेम्स के कॉन्टेक्स्ट में कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है या फिर फॉल्स है। उसने पाँच लाइन लिख के दे दी। बात को जरा समझिएगा, जब ये पाँच लाइन लिख के दे दी तो आपके लिए ये थोड़ा चैलेंजिंग बन जाएगा। आप लोगों ने अगर ओवरव्यू लिया होगा चीजों का, अगर उन्होंने ये सामना वाली लाइन लिख दी कि इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ 469.9, 469.6 इस स्कोर के साथ, तो आपके लिए मेरे दोस्त टिपिकल हो जाएगा जिन्होंने स्कोर नहीं पढ़ा होगा। इसलिए मैं कहूँगा थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर चलिएगा, क्योंकि पेपर और जितने भी लगे हैं उसमें चीजें चेंज होकर देखने को मिल रही हैं, और वन लाइनर के चक्कर में मत रहिए। थोड़ा इस तरीके से कंटेंट प्रिपेयर करिए कि अगर उसको ड्राफ्ट करके वो डिटेल में भी दे देते हैं हमें, तीन चार लाइन के स्टेटमेंट दे देते हैं, तो उसके लिए भी हम लोग तैयार होने चाहिए। Okay, next, which team become first team to smash 300 plus total in T twenty in Asian Games Mongolia. Mongolia में तीन वर्ल्ड रिकॉर्ड बने थे, तीन वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या मतलब तीन इसमें एशियन गेम्स में क्रिकेट में रिकॉर्ड बने थे वर्ल्ड रिकॉर्ड इसी मैच में। एक तो ये था फास्टेस्ट हंड्रेड का, फास्टेस्ट फिफ्टी का और 300 प्लस स्कोर का, तीनों रिकॉर्ड यहाँ पर नेपाल के नाम है। ओके, नेपाल, नेपाल ने रिकॉर्ड बनाया था। कुशल माला है, इन्होंने चौंतीस बॉलों में ही शतक लगा दिया था और रोहित शर्मा का और जो डेविड मिलर का रिकॉर्ड है पैंतीस बॉल का, उसको ब्रेक कर दिया था। दीपिंदर सिंह एरी है, इन्होंने पचास, युवराज सिंह का जो सबसे तेज फिफ्टी का रिकॉर्ड है वो ब्रेक कर दिया था। युवराज ने तेरह बॉलों में पचास लगाए थे, इन्होंने मात्र आठ बॉलों में नौ, नाइन बॉल फिफ्टी, ओके, नौ बॉलों में मेरे दोस्त अर्धशतक लगा दिया था। ठीक है, इंडिया ने ऐतिहासिक गोल्ड जीता था इक्वेस्टेरियन में, इक्वेस्टेरियन मतलब घुड़सवारी में, एशियन गेम्स दो हज़ार तेईस में। अब इस टीम में मेरे दोस्त कौन नहीं था? चार लोगों की टीम थी, हृदय छेदा थे, अनुष अग्रवाल थे, सुदीप्ति हजेला थे, दिव्यकृत सिंह थे, बट मेरा भाई मोनिका गौतम नहीं थी इसमें। ठीक है, ये चार मेरे दोस्त आप याद रखना यहां पर नाम। डन। ये ऐतिहासिक रहा था हृदय छेदा, अनुष अग्रवाल, सुदीप्ति हजेला एंड दिव्यकृत सिंह। इनका स्कोर रहा था टू जीरो नाइन। ओके, इंडियन कंटिजेंट के ओपनिंग सेरेमनी में नाइनटीन्थ एशियन गेम्स में फ्लैग बियरर कौन थे? फ्लैग बियरर तो दो लोग थे मेरे भाई, एक लोवलीना बोरगोहेन, ये बॉक्सर है, हरमनप्रीत सिंह ये हॉकी से संबंधित है। तो ये दोनों इसमें ओपनिंग सेरेमनी में फ्लैग बियरर थे। कुल मिला के बारह हजार कॉम्पिटिटर थे पैंतालीस देशों के, जिन्होंने कि इसमें पार्टिसिपेट किया था इकसठ खेलों में। ठीक है, और इसकी ओपनिंग सेरेमनी, ये ना ओपनिंग सेरेमनी की थीम है tides surging in Asia, tides surging in Asia. और जो नाइनटीन एशियन गेम्स की क्लोजिंग सेरेमनी रही थी उसकी थीम थी enduring memories of Hangzhou, enduring enduring memories of Hangzhou, ये नाइनटीन एशियन गेम्स की थीम रही थी। ठीक है, क्लोजिंग सेरेमनी की, ये ओपनिंग सेरेमनी की थीम रही थी। बारह हजार से ज्यादा कॉम्पिटिटर, पैंतालीस देश और इकसठ यहां पर खेल रहे थे। डन। दो नए स्पोर्ट्स हैं जिनको शामिल किया गया था और दो पुराने स्पोर्ट्स हैं जिनको रीइंट्रोड्यूस किया गया था। पुराने में क्रिकेट को फिर से लाया गया था, चेस को फिर से लाया गया था, और जो दो नए स्पोर्ट्स है उसमें एक ब्रेक डांसिंग यानी ब्रेकिंग रहा था और एक और स्पोर्ट्स रहा था इसका नाम है ई स्पोर्ट्स। तो ये दोनों आपको याद करके चलने हैं। बात समझ में आ रही है? ये दो स्पोर्ट्स कौन से नए, एक ई स्पोर्ट्स हो गया और एक ब्रेक डांसिंग हो गया। ठीक है, क्रिकेट और चेस मेरे दोस्त ये दो नए स्पोर्ट्स इनको रीइंट्रोड्यूस किया गया है। क्रिकेट ये दो हज़ार दस में खेला गया था, दो हज़ार चौदह में खेला गया था। चेस जो रहा था दो हज़ार छह में रहा था, दो हज़ार दस में रहा था। अब दो हज़ार तेईस हो गया मेरे भाई, इन दोनों के आगे दो हज़ार तेईस। Clear. Next, in which sports India won its first Asian Games दो हज़ार तेईस medal? किस खेल में भारत ने अपना पहला एशियाई खेल दो हज़ार तेईस पदक जीता है? एशियाई खेल दो हज़ार तेईस पहला पदक, फर्स्ट एशियन गेम्स दो हज़ार तेईस मेडल भारत ने जीता था शूटिंग में, और ये भी सिल्वर मेडल आया था। इंडिया ने जो अपना पहला मेडल जीता था, फर्स्ट एवर फर्स्ट मेडल जीता था एशियन गेम्स दो हज़ार तेईस का, वो women ten metre air rifle team event में रहा था, सिल्वर मेडल रहा था। टीम थी मेहुली घोष की, रमिता की और आशी चौकसी की। ओके, मेहुली घोष, रमिता एंड आशी चौकसी, ये नाम याद रखना। इंडियन वीमेन क्रिकेट टीम है, इन्होंने अपना पहला गोल्ड मेडल जीता था एशियन गेम्स दो हज़ार तेईस में। किस टीम को उन्नीस रन से हराकर फाइनल में, किस टीम को उन्नीस रन से हराकर फाइनल में, बताइएगा।
बहुत बढ़िया, ये आंसर बनेगा मेरे भाई option number 1 Sri Lanka. Okay, Sri Lanka. Next, Indian men's kabaddi team में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था एशियन गेम्स में after defeating dash in Hangzhou. तो यहाँ पर सवाल बहुत सिंपल सा है कि चाइना के हांगझोउ में जो एशियन गेम्स हुए हैं उसमें जो इंडियन मेंस कबड्डी टीम है इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता। इन्होंने किसको हराकर जीता था? ईरान को। ओके, ये मेंस कबड्डी टीम का एट्थ गोल्ड मेडल रहा था, एट्थ, आठवां gold medal. Indian women kabaddi team में इन्होंने 26-25 से चाइनीज ताइपी को हराया था और गोल्ड मेडल जीता था। ये इनका किस नंबर का गोल्ड मेडल रहा था वीमेन्स कबड्डी में? वीमेन्स कबड्डी में ये किस नंबर का गोल्ड मेडल रहा था? ये आंसर बनेगा बेटा ऑप्शन नंबर 4, थर्ड, तीसरा। ठीक है, ये तीसरा गोल्ड मेडल रहा था। पीआर श्रीजेश ये इंडियन फ्लैग बियरर थे, इंडिया के फ्लैग बियरर थे क्लोजिंग सेरेमनी पे एशियन गेम्स के। He is from which state? ये किस स्टेट से है? He is from which state? आखिरी 5 सवाल और फिर आज की न्यूज पर बढ़ेंगे मेरे भाई। ये आंसर बनेगा बेटा ऑप्शन नंबर 4 केरल। ठीक है, किस स्पोर्ट्स में इंडिया है उसने मैक्सिमम गोल्ड मेडल जीते एशियन गेम्स में? मैं पूछ रहा हूँ मैक्सिमम मेडल नहीं, maximum gold medal, maximum gold medal, maximum gold medal जीते थे भारत ने शूटिंग में। और सबसे ज्यादा अगर मेडल आए थे तो वो एथलीट में आए थे, एथलेटिक्स। ओके, तो शूटिंग में भारत ने 22 मेडल जीते हैं, एथलेटिक्स में भारत ने 29 मेडल जीते हैं, लेकिन शूटिंग में भारत ने 7 गोल्ड मेडल जीते। तो maximum gold shooting, maximum medal athletics. Okay, next, first Asian Games was held in which year? First Asian Games किस, किस साल हुआ था? First Asian Games, first Asian Games किस साल हुआ था? आंसर बनेगा मेरे भाई 1951। ओके, 1951। किस शहर में एशियन गेम्स जो है वो मोस्ट नंबर ऑफ टाइम हुआ, सबसे ज्यादा एशियन गेम्स किस शहर में हुआ है? किस शहर में? ये एग्जाम का क्वेश्चन था मेरे भाई। ओके, यह आंसर बनेगा थाईलैंड के बैंकॉक में। ओके, तो थाईलैंड ने एशियन गेम्स को सबसे ज्यादा बार होस्ट किया है 1966 में, फिर बैक टू बैक किया था 66 में और 70 में, 1966, 1970, फिर 78 एंड 1998। तो 4 बार इन्होंने एशियन गेम्स को होस्ट किया था, बैंकॉक में रहे थे ये। नेक्स्ट, भारत की जोड़ी है ये ट्रायो, रुद्राक्ष बाला साहब पाटिल, ओके, रुद्राक्ष बाला साहब पाटिल, ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर एंड दिव्यांग सिंह पनवर, इन्होंने भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता था। तो भारत के लिए पहला मेडल भी शूटिंग में आया और पहला गोल्ड मेडल भी शूटिंग में आया और पहला मेडल सिल्वर रहा था। अब ये जो मेडल जीता गया गोल्ड मेडल, ये कितने मीटर की air rifle men's team event में जीता गया था, कितने मीटर का बताइए जरा, कितने मीटर का ये रहा था? ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन बन जा रहा है। ये रहा था 10 मीटर, ओके, 10 metre. Next, India won gold medal in Asian Games 2023 men's cricket tournament against which team? Bharat ने एशियन गेम्स 2023 में मेंस क्रिकेट टूर्नामेंट में गोल्ड मेडल जीता था, ओके। अब सवाल ये उठता है कि किस टीम को हराकर। अब ये किस टीम को हराकर तो इसलिए नहीं मैं बोल रहा क्योंकि मैच हुआ ही नहीं था, बस हाँ ये था कि पॉइंट्स की वजह से, रैंकिंग की वजह से इनको विजेता घोषित कर दिया गया था, बारिश हो गई थी। तो मैच रहा था अफगानिस्तान के अगेंस्ट में, ओके, अफगानिस्तान। तो ये टॉप 25 जो एमसीक्यूज मैंने डिस्कस किए एशियन गेम्स के हैं, कल टॉप 25 एमसीक्यूज मैंने नोबेल प्राइज के डिस्कस किए थे। करने का पर्पस, बताने का पर्पस इन सेशन में इसलिए है सिर्फ कि आप लोग थोड़ा अवेयर रहे मेरे भाई इन टॉपिक्स को जो मैं कवर कर रहा हूं, ठीक है। जितने भी मैं एडिशनल टॉपिक ले रहा हूं अलग से इस सेशन के अलावा, कोशिश किया करिए थोड़ा सा वक्त निकालकर इन सेशंस को देख लिया करो। अब मैं ये कहूंगा टॉप 25 जो मैंने ये कवर करे कि ये सफिशिएंट है तो आंसर बनेगा बड़ा वाला नो। क्यों? क्योंकि कुछ एक ऐसी भी चीजें हैं जो मैंने एमसीक्यू में फ्रेम नहीं करी, डिटेल में बताई थी, लाइक जैसे कि मैस्कॉट हो गया, ओके, तो काफी कुछ चीजें हैं, मोटो हो गया, ओके, वो सारी चीजें हम लोगों ने सेशन में डिस्कस करी है। ऐसी सेम नोबेल प्राइज के लिए मैं कहूंगा तो आप एक बार ये नोबेल प्राइज का सेशन, आप बस इतना लिखना Nobel prize 2023 by ashish gautam, okay, आपको वीडियो मिलेगा, उस वीडियो को कंप्लीट कर लेना। दूसरा एक सेशन रहेगा आपका मेरे दोस्त ये वाला Asian games 2023 again by ashish gautam, video मिलेगा, इसको कंप्लीट कर लेना, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं यहां पर अपने आज के सेशन की तरफ। आज का सेशन का मतलब मेरे भाई आज के Current Affairs की तरफ। एक मिनट पीपीटी चेंज कर लूं मैं। आई होप पीपीटी विजिबल होगी आप लोगों को, ओके। चलिए एक सेकंड रुकिएगा। आज की पहली न्यूज बड़ी शानदार है क्योंकि ये एक मर्जर, टेक ओवर, ठीक है, या फिर कह सकते हैं एक्विजिशन से रिलेटेड है। एग्जामिनर यहां से भी क्वेश्चन उठाता है, मर्जर, टेक ओवर, एक्विजिशन से एक ना एक क्वेश्चन उठा ही लेता है, तो इसको समझते हैं। ये भारती ग्रुप है, ओके, और ये भारती ग्रुप क्या कर रहा है कि भारती ग्रुप का और एक्सा का एक ज्वाइंट वेंचर है।
यानी संयुक्त उपक्रम है। एक्सा फ्रांस की कंपनी है, भारती ग्रुप तो आप जानते ही मेरे भाई। अब ये जो कह रहा है भारती ग्रुप कि यार दोस्त तेरे पास जितना शेयर है यहां पर जॉइंट वेंचर में, हम दोनों का जो जॉइंट वेंचर है, संयुक्त उपक्रम है, इस सारे शेयर को तू मेरे को दे दे। बात समझ में आ रही है? तो भारती ग्रुप क्या कह रहा है कि एक्सा भाई तू अपनी हिस्सेदारी इस ज्वाइंट वेंचर में से मुझे दे दे और मैं इसका शत प्रतिशत मालिक बन जाता हूं, हंड्रेड परसेंट इसका मैं मालिक बन जाता हूं। ओके, वही लिखा हुआ है कि Bharti group to buy French partner AXA's stake in joint venture. अब ये जो भारती लाइफ है ये खरीद रहा है share, Bharti life venture limited है, ये भारती एंटरप्राइजेस की एक यूनिट है। इसने कहा है कि हम 49% स्टेक खरीदेंगे फ्रेंच फ्रेंच इंश्योरर एक्सा का, जो कि उसका और मेरा मिलाकर एक ज्वाइंट वेंचर है उसमें है। तो ये ज्वाइंट वेंचर का नाम समझ में आ गया, Bharti AXA life insurance company. इस कंपनी में Bharti life venture, okay, Bharti life venture, इसकी भी हिस्सेदारी है एक्स, और मेरे दोस्त इसी तरीके से यहां पर एक्सा की हिस्सेदारी है वाई। ओके, तो ये वाई हिस्सेदारी एक्स के साथ मिल जाएगी और ये इसका शत प्रतिशत मालिक बन जाएगा। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया? तो Bharti life venture private limited जो कि होल्डिंग कंपनी है भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस की, अभी हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत हिस्सेदारी है इसमें होल्ड करेगी। बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है यार, मतलब आना ही है एग्जाम में, ये क्वेश्चन बन ही जाएगा, या तो उसको स्टैटिक फैक्ट पूछ लेगा या इससे रिलेट करके मेरे दोस्त कुछ ना कुछ तो वो डेफिनेटली उठा ही लेगा। ओके, एक second, okay. Currently France based जो एक्सा है इसके पास उनचास प्रतिशत हिस्सेदारी है इस ज्वाइंट वेंचर में। ओके, ये न्यूज बहुत शानदार है। शानदार क्या मतलब एग्जाम का क्वेश्चन ही है ये, तो फ्री फोकट का नंबर है, इसको जरा देखते हैं। सरकार कह रही है कि हम एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन बनाने जा रहे हैं आपके विकास के लिए, यूथ के विकास के लिए। बहुत बढ़िया यार, सरकार इतनी सीरियस हो चुकी है कि वो कह रही है कि यूथ का हमारे को विकास करना बहुत जरूरी है, और इसी के लिए वो मेरा युवा भारत नाम के एक स्वायत्त शासी निकाय यानी कि एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन को बनाने जा रही है। ये जो संस्था बनाने जा रही है वो एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन होगा। तो यूनियन कैबिनेट है, इसने मेरा युवा भारत एक ऑटोनॉमस बॉडी है फॉर यूथ डेवलपमेंट, इसको सेटअप करने को लेकर अप्रूवल दे दी है। समझे रहा इसको? अभी ऑटोनॉमस बॉडी क्या होती है पहले तो ये समझना बड़ा जरूरी है, जिसको हम लोग बोलते हैं स्वायत्त निकाय। Any idea what is the meaning of autonomous body? असल में ये जो ऑटोनॉमस बॉडी गवर्नमेंट के द्वारा सेटअप की जाती है, इसका एक स्पेसिफिक पर्पस होता है।
जैसा कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल हम लोग इसकी बात करें, मेरा युवा भारत, ओके, इन्हें शॉर्ट में बोलते हैं माय भारत, माय भारत, ठीक है। अब इसका स्पेसिफिक पर्पस क्या है? यूथ का डेवलपमेंट करना, तो वही ऑटोनॉमस जो बॉडी है वो गवर्नमेंट के द्वारा बनाई जा रही है एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए, जैसे कि माय भारत को बनाया गया है यूथ के डेवलपमेंट के लिए। ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी होती है डे टू डे फंक्शनिंग के लिए। इसकी जो डे टू डे फंक्शनिंग होती है वो इंडिपेंडेंट होती है, मतलब गवर्नमेंट का इसमें कोई मेरे दोस्त कंट्रोल नहीं होता है, बहुत कम कंट्रोल होता है। Government has some control over the autonomous body, हम नहीं बोलेंगे शत प्रतिशत नहीं होता, बट हाँ सम कंट्रोल यहाँ पर रहता है। और जो ए बी होते हैं मेरे दोस्त, इसका पर्पज ही यहाँ पर यह होता है कि जिस स्पेसिफिक पर्पज से इनको बनाया जा रहा है उसके लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए काम करे। ओके, अब जरा समझते हैं इसको। देश में कुल मिलाकर कहा जा रहा है कि 40 करोड़ लोग हैं जिनकी उम्र 15 से 29 वर्ष है। अब आपकी बात हो रही है, कह रही है हमारे देश में यूथ है, जो यूथ की परिभाषा उसके आधार पर यूथ देखेंगे, लेकिन हाँ ये कहते हैं कि हमारे देश में 15 से 29 जो आयु वर्ग के जो लोग हैं वो 40 करोड़ है। सोचो 40 करोड़ लोग कम नहीं होते मेरे भाई, 40 करोड़ सिर्फ युवा है हमारे देश में, ठीक है। तो कह रहे कि युवाओं के लिए हमें करने की जरूरत है भाई, युवाओं को हम लोग कहीं ना कहीं लेके चलेंगे तभी तो देश आगे बढ़ेगा। तो उस उद्देश्य के साथ इन्होंने इस ऑटोनॉमस बॉडी का अनाउंसमेंट किया है। अब थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। मेरा युवा भारत, माय भारत इस ऑटोनॉमस बॉडी का नाम रहेगा। एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म होगा, sense of duty among the youth including those located over. अच्छा, ये क्या कह रहे हैं कि अगर देश को हमें डेवलप्ड नेशन बनाना है, विकसित राष्ट्र बनाना है, तो इसको, इस आंदोलन को मजबूत करने के लिए युवाओं के बीच देश के प्रति कर्तव्य की भावना पैदा करने के लिए हमें काम करने की जरूरत है। और उसी उद्देश्य से देश के प्रति कर्तव्य की भावना पैदा करने के लिए, चाहे वो विदेश में क्यों ना रह रहा हो युवा, उसके बीच, उसके बीच इसको भावना को पैदा करने के उद्देश्य से केंद्रीय मंत्रिमंडल ने युवा भारत, मेरा युवा भारत, माय भारत एक स्वायत्त निकाय की स्थापना को मंजूरी दे दी है। मेरा युवा भारत ये देश को 31 अक्टूबर को समर्पित किया जाएगा, 31 ऑफ अक्टूबर को। इस दिन क्यों? इस दिन मेरे दोस्त सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है उनकी बर्थ एनिवर्सरी है, ओके, और इस दिन के अवसर पर यह देश को मेरे दोस्त समर्पित किया जाएगा। Platform would benefit youth in the age of 15 to 29 year. ये कह रहे हैं कि इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से किनको मदद की जाएगी? उस युवा को मदद की जाएगी जिसकी उम्र 15 से 29 वर्ष है, ओके। अब ये कहते हैं कि in line with definition of youth in national youth policy. अब नेशनल यूथ पॉलिसी में जो यूथ की परिभाषा है उसको यहां पर कवर किया जाएगा। और ये कहते हैं कि ऐसे में यहां कहा जा रहा है कि एक एज ग्रुप बोला कि 10 से जो 19 वर्ष के लोग हैं उनको भी यहां पर इसके तहत बेनिफिट मिलेगा। बात समझ में आ गई? क्लियर हो गई?
डन। बात समझ में आई कि संस्था क्या है, संस्था का पर्पस क्या है, कैबिनेट ने इसको अप्रूव किया है, ठीक है, कौन से आयु वर्ग के इसमें लोग कवर होंगे, तो इन्होंने पंद्रह से उनतीस तो बोला है, बट हाँ इन्होंने आगे एक लाइन और बोली थी कि दस से उन्नीस, दस से लेकर उन्नीस वर्ष के एज ग्रुप के जो होंगे लोग, उनको भी इस योजना के तहत कवर किया जाएगा। ओके, मेरा युवा Bharat, it will serve as the overarching enabling mechanism powered by technology for youth development, it seeks to harness इसे हटाओ, ठीक है। लीड, ये कहते हैं कि इसका इंपैक्ट क्या हुआ, लीडरशिप डेवलपमेंट होगा यूथ में। अच्छा जी, बहुत बढ़िया, ठीक है। Better alignment between youth aspiration and community needs, तो ये सब रीड कर सकते हो तुम लोग, सब ये बातें लिखी हुई हैं कि ये मेरा इसमें मतलब ये जो बनाने का इसका उद्देश्य, इससे क्या-क्या चीजें रहेंगी, ठीक है, ये रीड कर लेना। जो सुल्तान ऑफ जोहर कप है ये मलेशिया होस्ट करने जा रहा है। मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर, करेंसी चलती है यहाँ पर रिंगिट। ओके, तो सुल्तान ऑफ जोहर कप ये 27 अक्टूबर से शुरू होगा, 4 नवंबर तक होगा। हमारे काम की चीज बनती है ये एडिशन कौन सा है, ओके, इलेवेंथ एडिशन है। ओके, इलेवेंथ एडिशन। उत्तम सिंह जो है उसको मतलब भारतीय टीम के जो कप्तान होंगे वो उत्तम सिंह होंगे। अब आप कहोगे सर ये कप्तान वगैरह पूछ लेता है, देखो एशियन गेम्स में क्रिकेट टीम का कैप्टन कौन था, ठीक है, वीमेन क्रिकेट टीम का कैप्टन कौन था, ये बहुत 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 फेवरेट क्वेश्चन है एग्जामिनर के। इस तरीके से आप ये भी याद रखना सुल्तान ऑफ जोहर कप। अच्छा ये यहाँ पर कहीं मेंशन नहीं है सुल्तान ऑफ जोहर कप किससे रिलेटेड है, बता सकते हो क्या? एक annual international under 21 men's field hockey tournament है। ओके, एक हॉकी टूर्नामेंट है, एक हॉकी टूर्नामेंट है, क्लियर है। ये कब से हो रहा है? 2011 से, ठीक है, मतलब इनॉग्रल जो सीजन रहा था वो 2011 में हुआ था। सबसे ज्यादा बार ये टाइटल किसने जीता? सबसे ज्यादा मोस्ट टाइटल वो ग्रेट ब्रिटेन ने एंड इंडिया ने, 3 टाइटल। ये इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है, कि जो ये सुल्तान ऑफ जोहर कप है किससे रिलेटेड है? हॉकी से रिलेटेड है। इस, ये मलेशिया में होता है, अंडर 21 मेंस हॉकी टूर्नामेंट है। ओके, इनॉग्रल सीजन रहा था 2011 में, 2011 में। सबसे ज्यादा बार किसने जीता है? तो वो ग्रेट ब्रिटेन ने 3 बार जीता है और इंडिया ने मेरे भाई 3 बार जीता है। ओके डन, आगे बढ़ते हैं। रोहित शर्मा ने सचिन तेंदुलकर साहब का रिकॉर्ड ना तोड़ दिया, ब्रेक कर दिया है। क्या रिकॉर्ड ब्रेक किया वो समझना। वर्ल्ड कप हिस्ट्री में हिस्ट्री लिख गई, मतलब इतिहास रच गया। सबसे ज्यादा शतक, ओके, सबसे ज्यादा शतक, सबसे ज्यादा शतक का रिकॉर्ड तेंदुलकर साहब के नाम था, 6 शतक का। अब वो यहां पर हो गया किसके नाम है दोस्त? रोहित शर्मा के नाम। इसको देख लेते हैं।
Rohit recorded thirty first hundred ODI में, वनडे इंटरनेशनल में ये रोहित की इकतीसवां शतक रहा था और वर्ल्ड कप में ये इनका सातवां शतक रहा है। तो जो सचिन साहब का रिकॉर्ड था छह का, वो इन्होंने यहाँ पर ब्रेक कर दिया है। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई? तो while Tendulkar record six century in 1992, 1996, 1999, 2003, सोचो उन्होंने छह वर्ल्ड कप खेले तब जाके उन्होंने छह शतक लगाए थे। भाई ने तीन ही वर्ल्ड कप में, तीसरा तो अभी चल रहा है मेरे दोस्त, और इन्होंने सात शतक लगा दिए, तो ये काफी आगे तक मेरे भाई इनका नंबर ये जाने वाला है। ओके, रोहित ने एक और रिकॉर्ड बनाया है किसी एक वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा शतक का, ठीक है। Rohit also record of scoring most century, पांच शतक लगाए थे इन्होंने 2019 में, 2019 जो वर्ल्ड कप रहा था उसमें पांच शतक लगाए थे। अब एक और रिकॉर्ड है यहां पर, अभी हम लोगों ने कुछ दिन पहले पढ़ा था कि डेविड वार्नर हैं 1000 रन बनाने वाले सबसे तेज खिलाड़ी वर्ल्ड कप के इतिहास में। 19 इनिंग इनको लगी थी मेरे भाई, लेकिन ना रोहित शर्मा है, इन्होंने भी 19 इनिंग में ही 1000 का स्कोर क्रॉस कर दिया। अब ऐसे में ये जॉइंट फास्टेस्ट है, ये लाइन भी याद रखना कि सबसे तेज वर्ल्ड कप में 1000 रन करने वाले खिलाड़ी डेविड वार्नर 19 इनिंग, उनके साथ साथ रोहित शर्मा भी है। ओके डन, ये क्लियर हो गया, शतक का रिकॉर्ड क्लियर हो गया। ओके इंपॉर्टेंट है यार, कल इंडिया ने अफगानिस्तान को हरा दिया था। रोहित ने जो चौरासी बॉल में 131 रन की पारी खेली थी, इसमें कुल मिलाकर 16 छक्के रहे थे। जब इन्होंने 16 छक्के लगाए थे, सिक्सेस लगाए थे, तो उसके साथ इन्होंने क्रिस गेल का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया। ओके, उनके नाम थे पांच सौ तिरपन सिक्सेस। इंटरनेशनल क्रिकेट में, अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज्यादा अगर किसी ने छक्के लगाए हैं तो वो क्रिस गेल के नाम था, पांच सौ तिरपन सिक्सेस का। अब उस रिकॉर्ड को भी इन्होंने ब्रेक कर दिया। ओके, रोहित शर्मा पहले नंबर पे, क्रिस गेल दूसरे पे, शाहिद अफरीदी तीसरे पे, ब्रेंडन मैकुलम चौथे पे और मार्टिन गुप्टिल पांचवे पे। इसका मतलब ये रिकॉर्ड तो टूटने वाला नहीं है, बाकी सब रिटायर्ड हो चुके हैं। रोहित शर्मा भाई है जो अपने खेल रहे हैं, तो ये मेरे दोस्त काफी आगे तक जाएंगे और इनका रिकॉर्ड फिर ऐसा हो जाएगा, टूटना ही नहीं है, मतलब आगे चल के देखा जाएगा कब टूटेगा, हाल फिलहाल तो नहीं टूटना। तो ये तीन चार रिकॉर्ड आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट देखना, आरबीआई ने बुलेट रीपेमेंट गोल्ड लिमिट जो है वो बढ़ा दी है। वैसे इस स्कीम को मैंने कल अलग से एक सेशन लेकर डिस्कस किया था, मैं फिर बोलूंगा उस सेशन में भी मुझे काफी कम बच्चे देखने को मिले थे, लगभग दस हजार बच्चों ने ये सेशन देखा। मैं फिर बोलता हूं मेरे दोस्त, जितने भी मैं अलग से सेशन ले रहा हूं, दस मिनट का, पंद्रह मिनट का, बीस मिनट का, वो सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको स्किप मत किया करिए, ठीक है। जैसे समझते हैं इस स्की, इस स्कीम को मैं आपको ओवरव्यू देता हूं। ओवरव्यू क्या, एग्जाम पर्पज से जितना समझना उतना समझते हैं। पहले तो गोल्ड लोन क्या होता है इसको देखो। गोल्ड लोन मतलब ही होता है, ये एक व्यक्ति है, इसको लोन चाहिए, इसके पास सोना रखा हुआ है, ये bank में जाता है और bank वाले बाबू से कहता है कि ए बाबू सुनो ना, हाँ बताओ ना, सुनो ना, हाँ बताओ ना बाबू, मुझे ना पैसे चाहिए। अच्छा कैसे पैसे चाहिए बाबू? मुझे ना लोन चाहिए। बाबू मतलब bank वाले बाबू, ठीक है।
मुझे ना लोन चाहिए। और अच्छा लोन चाहिए, ऐसे कैसे लोन दे दे हम, जान ना पहचान तुम मेरे मेहमान, कुछ गिरवी विरवी रखोगे ना? हाँ रखेंगे ना गिरवी। हमारे पास क्या है? हमारे पास गोल्ड है, तुम्हारे पास पैसा है, तुम हमें पैसा दो हम तुम्हें गोल्ड देंगे। बात समझ में आ रही? तुम हमें पैसा दो हम तुम्हें गोल्ड देंगे। तो यहाँ पर ये इन्होंने अपना जो गोल्ड है वो इनके पास मॉर्टगेज कर दिया, गिरवी रख दिया, और बदले में इन्होंने मेरे भाई इनको लोन यहाँ पर दे दिया। ठीक है, अब आप कहोगे सर इस स्कीम का मतलब क्या है? पहले ये बताओ गोल्ड लोन स्कीम क्लियर हो गई? गोल्ड लोन समझ में आ गया? गोल्ड लोन का मतलब क्या है? गोल्ड लोन का मतलब समझ में आ गया? हाँ सर, गोल्ड लोन का मतलब समझ में आ गया। 2007 की बात है, 2007 की बात है, और अर्बन कोऑपरेटिव bank, आरबीआई कहता है रिजर्व bank ऑफ इंडिया, हम एक स्कीम लाके देते हैं, बुलेट रीपेमेंट स्कीम। इसमें आप देंगे यहां पर गोल्ड लोन। ठीक है, आप इस स्कीम में क्या देंगे, मतलब अर्बन कोऑपरेटिव bank इस बीआरएस बुलेट रिपेमेंट स्कीम के तहत क्या दे रहे हैं, गोल्ड लोन दे रहे हैं। बट इसमें क्या होता है योजना में, आपको मंथली बेसिस पे पे करने की जरूरत नहीं है इंस्टॉलमेंट। ठीक है, आपको एक साथ पे करना है, एक मुश्त पे करना है, एक साथ, मतलब कि at the end of closure of loan, okay, at the end of loan. अब 12 महीने का लोन का पीरियड है, ठीक है, अब आपको हर महीने यहां पर पेमेंट नहीं करना। जब 12 महीने का पीरियड मेरे दोस्त एंड होने वाला होगा तब आपको प्रिंसिपल और इंटरेस्ट साथ में पे करना है। This is bullet repayment scheme, okay, this is bullet repayment scheme, जिसके तहत आपको लोन का अमाउंट हर महीने नहीं टेंशन इसकी लेनी कि अरे यार मेरे को ना हर महीने लोन का अमाउंट पे करना पड़ेगा, सिरदर्दी बहुत हो रही है। नहीं मेरे भाई, यहां पर आपको सिरदर्दी नहीं दे रही सरकार, कह रही है, आरबीआई कह रही है कि हम आपसे एक मुश्त पैसा लेंगे जब लोन का पीरियड खत्म होने वाला होगा। तो समझ में आ गया, 2007 में ये स्कीम आई थी मेरे भाई, उसके बाद फिर इसकी लिमिट को बढ़ाकर 1 लाख रुपए पहले लिमिट हुआ करती थी, इस लिमिट को बढ़ाकर अब 2 लाख रुपए कर दिया है। अब यहां पर 2 लाख की लिमिट को बढ़ाकर 4 लाख रुपए कर दिया है, 2 लाख की लिमिट को बढ़ाकर 4 लाख रुपए कर दिया। तो वही लिखा है RBI double bullet repayment gold loan limit for urban cooperative bank. ये किन के लिए? अर्बन कोऑपरेटिव bank के लिए है, और इसको बढ़ाकर कितना कर दिया, 4 लाख रुपए। बट इन्होंने यहां पर एक कंडीशन दे दी है, ठीक है, कंडीशन क्या है वो बड़ा जरूरी है समझना। जैसे पापा ने कहा अरे मेरा लाडला, अरे मेरी लाडली, मैं तेरे को लैपटॉप दिलाऊंगी, मैं तेरे को लैपटॉप दिलाऊंगा, है, अरे बेटा मैं तेरे को ना बाइक दिलाऊंगा, बाइक बेटा बी आई के ई बाइक दिलाऊंगा, ओके, मैं तेरे को स्कूटी दिलाऊंगी। माता जी ने कमिटमेंट कर दिया, लेकिन कमिटमेंट में मेरे भाई कुछ छिपा था, उनका कमिटमेंट में मेरे दोस्त कुछ छिपा था। अब वो क्या छिपा था उसको जरा समझना हमें जरूरी है। उन्होंने कहा बेटा मैं चाहती हूं या चाहता हूं कि तेरे 90% से ज्यादा होंगे तब जाके मैं तेरे को ये दिलाऊंगा या दिलाऊंगी। बात समझ में आ रही है मेरे भाई? अगर नहीं होंगे तो मैं तेरे को नहीं दिलाऊंगी। उसी तरीके से अर्बन कोऑपरेटिव bank के लिए भी आरबीआई ने बोला कि ये 4 लाख की लिमिट एवं नहीं है मेरे भाई, इसके लिए तेरे को एक कंडीशन को फुलफिल करना पड़ेगा। कंडीशन ये है कि जो बैंक्स होते हैं उनका एक टारगेट होता है priority sector lending target. Okay, जैसे कि शेड्यूल्ड कॉमर्शियल bank का टारगेट है 40% प्रायोरिटी का, अर्बन कोऑपरेटिव bank का 75% है फेज्ड मैनर में, स्मॉल फाइनेंस bank का मेरे भाई 75% ये प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग टारगेट है। जैसे कि दोस्त माताजी ने पिताजी ने बोल दिया कि आप अगर दो रोटी खा रहे हो तो उसमें से आधी रोटी पहले आपको मेरे दोस्त कुत्ते को देनी पड़ेगी, एक रोटी कुत्ते को देनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि आपकी प्रायोरिटी है पहले उनको देना। या पिताजी ने बोल दिया कि बेटा मैं तेरे को 100 रुपए दे रहा हूं, उसमें से तेरे को 40 रुपए पूजा पे खर्च करने पड़ेंगे, तो इसका मतलब पापा ये कह रहे हैं कि 40 रुपए तेरे को पूजा पे खर्च करने, उसको खिला पिला घुमा, ठीक है, आराम से बाइक पे मेरे दोस्त पीछे बिठाल के ले जा, ठीक है, खाना वाना खिला, आराम से मेरे दोस्त खूब घूमो फिरो आओ, ठीक है। लेकिन 60 रुपए तुझे कहां खर्च करने मेरे भाई, 60 रुपए तेरे को जहां तेरा मन करे वहां खर्च कर, ठीक है, लेकिन 40 रुपए तेरे को पूजा पे ही खर्च करने पड़ेंगे। पिताजी ने प्रायोरिटी सेट कर दी है, बात समझ में आ रही है। उसी प्रकार से यहां पर रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने बैंक्स के लिए प्रायोरिटी सेट कर दी है कि 8 स्पेसिफिक सेक्टर है, housing, renewable energy, social infrastructure, education, export finance, micro small medium enterprises, agriculture और अदर्स। अब ये जो 8 सेक्टर इनको नाम दिया कि प्रायोरिटी सेक्टर, कि जो bank पूरे साल में जितना भी लोन देंगे उसका 40% इनको प्रायोरिटी सेक्टर में पहला देना पड़ेगा, फिर 60% किसी भी में दे। अर्बन कोऑपरेटिव bank को भी 75% देना पड़ेगा फेज मैनर में, और स्मॉल फाइनेंस bank को भी 75% यहां पर पहले प्रायोरिटी सेक्टर में देना पड़ेगा। तो आते हैं अपनी स्कीम पे दोबारा से। इस बुलेट रीपेमेंट स्कीम में कहा गया है कि जो भी आप टारगेट पूरा कर लेगा, पीएसएल टारगेट पूरा कर लेगा, उसके लिए 4 लाख रुपए की लिमिट मेरे दोस्त लागू होगी। जो भी से मेरा मतलब है, ये अर्बन कोऑपरेटिव bank के लिए इन्होंने कहा कि जो अर्बन कोऑपरेटिव bank यहां पर इस लिमिट को पूरा कर लेगा, पीएसएल टारगेट पूरा कर लेगा मेरे भाई, उसके लिए ये लिमिट लागू होगी। बात समझ आ गई? क्लियर है? डन डन क्लियर। तो it has been decided, it has been decided to increase the existing limit of gold loan under the bullet repayment scheme for from 2 lakh rupees to 4 lakh rupees in respect of urban cooperative bank who have met the overall target and sub target. Overall target कितना है सर? 75%। ओके, ये ओवरऑल पीएसएल टारगेट है। ओके, फेज मैनर में इसमें भी क्या है, वीकर सेक्शन है कैटेगरी, वीकर सेक्शन के लिए बोला है कि 12% तो तुम्हें वीकर सेक्शन पे खर्च करना पड़ेगा। ओके, तो ये तो हो गया सब टारगेट, ये हो गया ओवरऑल टारगेट। तो ऐसे जो ओवरऑल टारगेट के साथ साथ सब टारगेट मीट कर लेंगे, यहां पर एंड वर्ड से कनेक्ट किया गया है, देखिएगा, जो ओवरऑल टारगेट के साथ साथ जो सब टारगेट भी यहां पर कंप्लीट कर लेंगे वो यहां पर एलिजिबल बनेंगे। तो मार्च 31 2023 तक जितने भी बैंक है जिनका ओवरऑल टारगेट या फिर सब टारगेट कवर होगा वो यहां एलिजिबल बनेंगे। डन, सर टारगेट पूरा करेगा मतलब टारगेट पूरा करेगा मतलब, मतलब क्या मतलब ये है भाई, bank को बोला गया था कि सौ रुपए तेरे को उधार देने हैं, तूने पिचहत्तर रुपए मेरे दोस्त उधार दे दिए प्रायोरिटी सेक्टर को, मतलब तेरा टारगेट पूरा हो गया ना, टारगेट पूरा हो गया। पिचहत्तर अगर तूने प्रायोरिटी सेक्टर में दे दिए, या फिर मेरे भाई बारह रुपए प्रायोरिटी सेक्टर में पिचहत्तर में से दे दिए, यहां पर तो तेरा टारगेट पूरा हो गया ना, सब टारगेट और ओवरऑल टारगेट। फिर तेरी जो लिमिट होगी तू चार लाख रुपए तक का लोन दे सकता है, गोल्ड लोन दे सकता है, ठीक है। Next, world sight day, okay, विश्व दृष्टि दिवस is observed annually on second Thursday of October. तो विश्व जो ये दृष्टि दिवस है प्रतिवर्ष अक्टूबर के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है, यानी कि आज ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर, ओके। ये एक ग्लोबल इवेंट है। पर्पस क्या है कि जो ब्लाइंडनेस है या फिर विजन इंपेयरमेंट है, ओके, दृष्टि हानि है, उसके बारे में लोगों को अवेयर करने के लिए, ठीक है, उसकी तरफ ध्यान आकर्षित करने के लिए एक ग्लोबल इवेंट है। इस साल ये बारह अक्टूबर को पड़ रहा है, ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर को पड़ रहा है, ओके। इसका विषय है love your eyes at work, love your eyes at work. बहुत इंपॉर्टेंट है यार, मैं खुद का अनुभव बताता हूं तुम लोगों को, एक मिनट का टाइम लूंगा। मैंने ना राकेश झुंझुनवाला साहब की बात सुनी थी, उन्होंने कहा one of my big biggest या worst investment is my health, okay. इस चीज को मैं बहुत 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 करीब से देख रहा हूं, क्योंकि मेरी हेल्थ मेरे दोस्त डेटोरिएटिंग वाली कंडीशन में रही है। राइट now मैं हील करने वाले मोड में हूं, क्योंकि ट्रीटमेंट शुरू हुआ है। तो मेरा क्या होता है, शाम को मैं चार बजे से मेरी थेरेपी शुरू होती है और वो कम से कम साढ़े तीन चार घंटे जाती है, वो चलता है उसमें तीन घंटे करीब वो थेरेपी रहती है, ठीक है। जस्ट because of की वो जो स्लिप डिस्क हुआ उस वजह से, क्योंकि डॉक्टर साइड की भाई ऑपरेशन कराओ, सर्जरी करानी है आपको हर कंडीशन में, नहीं कराओगे तो बहुत सिचुएशन खराब होगी। तो मैंने कहा नहीं यार operation is not a good, क्योंकि काफी लोगों से सुना कि नहीं यार मत कराओ, अर्ली एज एंड ऑल सारी चीजें। तो फिर मुझे क्या रियलाइज हुआ कि हमारे पिताजी ने भी जॉब करी, पैंसठ साल सत्तर साल तक उनकी उम्र हो चुकी है, बड़ी व्यवस्थित तरीके से जॉब की, अच्छा पढ़ाया भी, ऐसा नहीं नहीं पढ़ाया भाई, जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बच्चों की शादी करना वो भी की, घर बनाना, सब मतलब उन्होंने कर लिया, तो बड़ा व्यवस्थित तरीके से किया। हम लोगों की जब जनरेशन आई तो हम लोगों को लगा रॉकेट उड़ाने की जरूरत है, हम लोग मेरे दोस्त उस रॉकेट पर बैठ गए, ठीक है, और हमने उस कम उम्र में सबसे ज्यादा वक्त अपने काम को दिया, और जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है हेल्थ को देना, उस पर नहीं ध्यान दिया। और उसका रीजन, उसका उसका एक सबसे बड़ा एक मतलब एक जो मेरे को रिजल्ट निकल कर आया वो ये आया। मैं क्यों इस चीज को बोल रहा हूं, क्योंकि आप भी आओगे जॉब में, ठीक है, तो जॉब में जब भी रहो एटलीस्ट खुद की हेल्थ पे ध्यान प्रायोरिटी रखना, पैसा कमा लोगे, ठीक है, क्योंकि जब हेल्थ खराब होगी ना तो ये समझ लो उस फेज में तो बिल्कुल नहीं कर पाओगे आप, कमा ही नहीं पाओगे। तो ये वो जो हेल्थ खराब हो गया वो पीरियड एक साल का हो सकता है, दो साल का हो सकता है, लंबा चला जाता है बहुत बार बहुत सारे लोगों के साथ। तो जरूरी है कि चीजों को बैलेंस करके चलो, बजाय उसके कि आप एक ही तरफ चीज की तरफ टिल्ट हो। भाई ऑर्गेनाइजेशन हमेशा चाहेगी कि आप पूरे 24 घंटे लगे रहो, ठीक है भाई। कंपनी हमेशा चाहेगी, गवर्नमेंट भी चाहेगी आप मेरे भाई डेडिकेटेड लगे रहो, आप हमेशा काम करते रहो, लेकिन आपको भी ये समझना पड़ेगा कि मशीन भी मेरे दोस्त जब चल रही होती तो उसको भी ऑयलिंग की जरूरत होती है, time to time, time to. अब आप भी बाइक चला रहे हो तो लगातार बाइक नहीं चलाते, बीच बीच में रोक रोक के बाइक चला रहे हो तो जब लंबे सफर में निकलते हो, क्यों? क्योंकि आपको भी पता है कि वो खराब हो सकती है, यही अपनी हेल्थ के लिए है। वो हमें डायरेक्ट नहीं दिख रहा होता, हम कुछ खाते हैं खराब, वो हमारे को रिजल्ट तुरंत नहीं देता, बट वो धीरे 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 देता है। आपकी लाइफ बड़ी बहुत बैलेंस होनी चाहिए, सबसे बढ़िया मील को लेकर, उसके बाद मेरे दोस्त टाइम को लेकर, ठीक है। मेरी लाइफ में मैं रात रात भर काम करता था, रात रात भर जग जग के काम करता, स्टिल अभी भी होता है, ठीक है। और उसका रिजल्ट क्या होता था मेरे भाई कि मैं दिन में सोता था, रात को काम करता था, रात को ये सोच के काम करता था यार नहीं यार पिन ड्रॉप साइलेंस है, बट उसका इंपैक्ट क्या आया वो आज मैं देख पा रहा हूं। तो लाइफ में ना मेरे दोस्त, अगर रात सोने के लिए बनी तो सोइए, दिन काम करने के लिए बना है दिन में काम करिए, ठीक है। हेल्थ के लिए समय दीजिए, बहुत जरूरी है। अगर हेल्थ साथ नहीं है, कोई भी साथ नहीं है आपके, ठीक है, अपार्ट फ्रॉम फैमिली मेरे भाई, ठीक है। तो इस चीज को आपको समझना पड़ेगा और जितना जल्दी समझ जाएंगे उतना बेहतर है, क्योंकि मेरा अनुभव है और मैं इस फेज से गुजर रहा हूं, तो मैं ज्यादा बेहतर आप लोगों को बता सकता हूं। बाकी आपका कॉल है, थोड़ा बहुत मेरी बात को सुनते हो, अगर इस चीज को अमल कर पाओ तो बहुत बेहतर रहेगा, नहीं अमल कर पाओगे तो वक्त अमल सबको कराता है, ठीक है। भगवान ना करे मेरे दोस्त कभी चीजें खराब हो, बट हाँ ये शरीर है मेरे दोस्त, आज नहीं तो कल कहीं ना कहीं ये धीरे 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 नीचे ही जा रहा है। बट हाँ अगर आप चाहते हो कि ये मेरे दोस्त बढ़ता ही रहे तो उसके लिए अभी से अपने शरीर पर इन्वेस्टमेंट करना, अपने मेंटल फिजिकल हेल्थ पे काम करना शुरू कर दो। ओके, बात समझ में आ रही है? हेल्थ इज वेल्थ, अब समझ में आता है कि health is wealth definitely. Eighth Ayurveda day ये अनाउंस्ड हुआ है कि ये टेंथ ऑफ नवंबर को मनाया जाएगा, आठवां आयुर्वेद दिवस। ओके, मतलब ये है कि रात को जगना होता है मेरे भाई, तो रात सोने के लिए बनी है, ये कहना चाह रहा हूं। मेरी भावनाओं को समझ, कुछ अलग अलग बोल गया हूं, ठीक है। मेन इवेंट जो होगा इसका वो पंचकुला में होगा, हरियाणा के। इनको मेरी बात में से वो अच्छी चीज नहीं पकड़नी है, मैं कुछ बोल गया हूं ना ऐसा, अरे सर वो वाली बात आपने ऐसे कैसे बोल दी है, पतंग में बना के उड़ा दूंगा तेरे को। आयुर्वेद फॉर वन हेल्थ इसकी थीम है, तो ये देखो इंपॉर्टेंट बन गया यहाँ पर आयुर्वेद दिवस। आयुर्वेद दिवस का विषय Ayurveda for one health. Okay, main event जो मेरे भाई वो हरियाणा के पंचकुला में होगा और ये एट्थ आयुर्वेद जो डे होगा ये आपका टेंथ ऑफ नवंबर को मनाया जाएगा, टेंथ ऑफ नवंबर को। Okay, operation Ajay will evacuate Indian nationals from Israel. अब इजराइल में जो भारतीय फंसे हुए, आपको पता है इजराइल हमास बहुत बुरा मेरे भाई हमास ने किया, अब उसका कहीं ना कहीं उनको परिणाम भुगतना पड़ रहा है। ओके, ऑपरेशन अजय, अब वहां पर जो भारतीय फंसे हुए हैं उनको लाने के लिए इजराइल में भारत ने एक ऑपरेशन चलाया, ऑपरेशन अजय। ये दूसरा ऑपरेशन इस साल का, इससे पहले एक ऑपरेशन कावेरी भी रन किया गया था, ठीक है, जो सेवरल थाउजेंड इंडियन सिटीजन थे जो कंफ्लिक्ट ऑन सूडान में फंसे हुए थे। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि इस साल का पहला ऑपरेशन कौन सा था, तो इस साल का मेरे भाई पहला ऑपरेशन था ऑपरेशन कावेरी, और दूसरा मेरे दोस्त है ऑपरेशन अजय। ऑपरेशन अजय, दोनों क्लियर है? डन, ऑल ओके।
Next, Maharashtra government ने लेक लड़की स्कीम लॉन्च करी है, लेक लड़की स्कीम, लेक लड़की योजना। आप नाम याद रखना, महाराष्ट्र सरकार की योजना है। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने बिलव्ड डॉटर एक योजना लॉन्च करी है। पर्पस क्या है इसका? प्यारी बेटी, लेक लड़की, मतलब लेक मतलब बेटा यहाँ पर प्यारी, लड़की मतलब बेटी, वो तो समझ गए आप, लेक लड़की प्यारी बेटी। पर्पस ये है कि वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी यहाँ पर गरीब परिवार की लड़की के लिए एक लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। ओके, फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी। अब बस इतना याद रखो कि लेक लड़की या प्यारी बेटी योजना किस राज्य सरकार की? महाराष्ट्र की। ओके, महाराष्ट्र कैबिनेट ने एक एग्रीमेंट अभी अप्रूव किया है, भारत का ये फ्रांस के साथ एग्रीमेंट है डिजिटल टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में। अब यार डिजिटली भारत इस टाइम इतना स्ट्रांग है ना, हर कोई देश भारत से कह रहा है कि भाई हम लोगों को ना प्लीज अपना जो डिजिटल है ना उसका हमें अपना पार्ट बना लो, मतलब हर एक तरीके से। तंजानिया भी कह रहा है, अभी तंजानिया आया हुआ है मेरे भाई, ठीक है, और भी काफी देश हैं जो कि यहाँ पर तैयार हैं इस थॉट के साथ कि भाई हम आपका जो डिजिटल है उसको एडॉप्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर डिजिटल कोऑपरेशन के लिए भारत का समझौता रहा है किस देश के साथ? फ्रांस के साथ। ओके, फ्रांस, फ्रांस की कैपिटल पेरिस है, करेंसी यहाँ पर यूरो चलती है। तो agreement intent to promote closer cooperation and exchange the information pertaining to the digital technology. तो जो डिजिटल प्रौद्योगिकी है उससे संबंधित सूचनाओं के घनिष्ठ सहयोग और आदान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए मेरे दोस्त इस प्रोग्राम को लाए, मतलब ये एक कोलैबोरेशन किया गया है। डन। मैं एक चीज और पढ़ रहा था आज, और भी एग्रीमेंट रहे थे फ्रांस के साथ है डिजिटल कोऑपरेशन को लेकर। एक डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर कैबिनेट ने एक एमओयू अप्रूव किया त्रिनिदाद एंड टबैको, ये भी याद रख लेना, ठीक है, त्रिनिदाद एंड टबैको। एक पपुआ न्यू गिनी, सेम है एग्रीमेंट ये सब, पपुआ न्यू गिनी, ओके। तो एमओयू है पपुआ न्यू गिनी के साथ cooperation in the field of sharing successful digital solution, ठीक है, डिजिटल सॉल्यूशन के लिए Papua New Guinea, digital solution के लिए Trinidad and Tobago, okay, in the field of technology काम करने के लिए इंडिया का फ्रांस के साथ समझौता रहा था। तो दो और न्यूज हो गई जो लिखी नहीं है, तो हमारी लगभग यहाँ पर आज बारह न्यूज के आसपास कवर हो गई है, ठीक है। देखो एक दो दिन से थोड़ा न्यूज पे मैं कम काम कर पा रहा हूँ, ठीक है, बट कोई नहीं, थोड़ा मैं टाइम ले रहा हूँ अपने लिए मेरे भाई, मैं न्यूज कवर कर दूँगा आपकी इस वीक में पूरी कवर हो जाएँगे, उसको लेकर घबराना नहीं। चलो ये overall session I hope clear रहा होगा। बाकी आपको किसी भी पेड बैच में एडमिशन लेना है, चाहे वो महापैक हो कोई भी हो, you can use my code Y one six eight, okay. And अगर test series, e books, printed book चाहिए उसके लिए कोड है Y one six eight S code, ठीक है। Bye bye, take care.